38, अब ध्यान से देखना, paid to Rita 8255 in full settlement of her dues of 10,000। ये कितना है बेटा? 10,000। Paid 8255 in full settlement of her dues, और वो ड्यूज कितने बेटा? 1000 नहीं है, कितना? 10,000। एक जीरो की कमी लग रही है मेरे वाले नोट्स में, तो आप इसको फिगर को चेंज कर लोगे, 10,000 है। तो 10,000 का टोटल पेमेंट था, आप ध्यान से देखो 10,000 का टोटल पेमेंट था, जिसमें से 8255 ही मिला, मतलब 45 और 1700, 1745 हमें नहीं मिला, 1745 हमें नहीं मिला। कहने का मतलब ये है मेरे प्यारे बच्चों, ये पैसा हमें क्या है, नहीं मिला, नॉट रिसीव्ड है। आ रहा समझ? तो मैंने कहा ये नॉट रिसीव्ड है। अब सुनो इधर, मैंने कहा अब इसमें होगा क्या। अब एक चीज सबसे पहले आपको समझनी पड़ेगी, क्वेश्चन नंबर 37 और क्वेश्चन नंबर, मतलब ये पॉइंट नंबर 37, ट्रांजैक्शन नंबर 37 और ट्रांजैक्शन नंबर 38, यहां पे ये जो कम पैसा मिल रहा है ये इसलिए मिल रहा है क्योंकि वो इंसॉल्वेंट हो गया। इसका मतलब यहां पे ये जो कम पैसा मिला इस नुकसान का नाम है बैड डेट्स, मतलब सामने वाली पार्टी बैड हो गई, मतलब वो इंसॉल्वेंट हो गई, बेचारी पैसा नहीं दे पाई। ये ट्रांजैक्शन में आप देखो full payment paid to 85, paid to Rita 8255 in full payment of her dues. हमने रीटा को इतना पेमेंट किया 10,000 के सामने, तो यार ये जो डिफरेंस, अब ध्यान से सुनना, जब भी ऐसा वर्ड हो फुल पेमेंट या फुल सेटलमेंट, तो जब आप सेटलमेंट करते हो तो मोस्टली मोल भाव करते हो कि मैं जल्दी पेमेंट कर रहा हूं या क्वालिटी खराब आ गई, क्वांटिटी गलत दे दी, तो उस वजह से अपन सेटलमेंट करते हैं और कई बार पेमेंट कम करते हैं। अब ध्यान से देखो, तो ये जो 37 वाला है, ये जो 37 वाला है कि 38 है, कौन सा है 38, ये जो 38 वाला है मेरे प्यारे बच्चों, इस 38 वाले में अब आपको देखना पड़ेगा। इस 38 वाले में मैं ये कह सकता हूं कि जो टोटल ड्यू था दैट वाज 10,000, हमने जो पेमेंट किया, देखो ऊपर तो रिसीव हो रहा था, यहाँ पेमेंट है, बट मैं जो दोनों में डिफरेंस बताने वाला था वो मैं आगे वाले में समझा दूंगा।
8255 हमने फुल पेमेंट फुल सेटलमेंट करते हुए उसको 1745 कम दिए। तो देखो ऊपर तो वो इंसॉल्वेंसी थी ना, तो बैड डेट्स आया, यहां पे जो कम दे रहे हैं ये डिस्काउंट आया, और ये डिस्काउंट हमने दिया नहीं, हमें मिला है, तो मैं यहां पे लिखूंगा डिस्काउंट रिसीव्ड। क्या लिखूंगा मेरे प्यारे बच्चों? Discount received. तो मैंने कहा जैसे ही मैं यहाँ डिस्काउंट रिसीव्ड लिखूंगा ऑटोमेटिकली यहाँ पे क्या होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, डिस्काउंट रिसीव्ड आ गया। अब मैं आपको बताता हूं ये जो डिस्काउंट रिसीव है व्हाट डज दिस इंडिकेट, ये क्या इंडिकेट करता है। मैंने कहा सबसे पहले आप देखो एंट्रीज देखते हैं। मैंने कहा यार मैं क्यों पेमेंट कर रहा हूँ भाई, मैं पेमेंट कर रहा हूं ना इसमें किसको, रीटा को। तो रीटा से हो सकता है मैंने उधार में कुछ खरीदा हो तो रीटा मेरी लाइबिलिटी हो, तो भैया अब मैं रीटा को पेमेंट कर रहा हूं तो मेरी लाइबिलिटी खत्म होगी। अब मैं आपको बता देता हूं मेरी लाइबिलिटी तो पूरी खत्म हो रही है क्योंकि फुल पेमेंट हो रहा है, फुल सेटलमेंट हो रहा है, मतलब दस हजार जो लाइबिलिटी थी उसके सामने पूरा सेटलमेंट हो रहा है, बट मैं पेमेंट जो कर रहा हूं वो कर रहा हूं सिर्फ और सिर्फ 8255। तो can I say that 1745 का मुझे डिस्काउंट मिल गया और डिस्काउंट मेरे लिए इनकम हो गई। गाइज यहाँ बैड डेट मत लिख देना, बैड डेट इंसॉल्वेंसी में आता है। आ रहा समझ में? जब आप फुल सेटलमेंट करते हो तो यहाँ पे डिस्काउंट वर्ड आता है। क्या आता है? Discount word. अब सुनना मैं क्या कह रहा हूँ। मैंने कहा यार बच्चा ना देखो 8255 में तो अटकेगा नहीं क्योंकि 8255 का पेमेंट हुआ है। बच्चा देखो अपने एक्सपीरियंस से अटकेगा, ये रीटा क्यों डेबिट हो रही है 10,000 से, और उस वजह से फिर यहाँ पे 1745 क्यों आ रहा है। मैंने कहा यार देखो ना यार, रीटा हमें दस हजार रुपये मांगती थी, रीटा ने कहा तुम फुल सेटलमेंट कर लो और मुझे सिर्फ 8255 दे दो। अरे भैया रीटा कह रही है फुल सेटलमेंट, मतलब हमारी जो लाइबिलिटी है रीटा की तरफ वो तो पूरी खत्म होगी ना, तो जो लाइबिलिटी खत्म हो रही है हमारी वो पूरी दस हजार रुपये से हो रही है, इसलिए हमने दस हजार रुपये से डेबिट मारा है। वापस रिवाइंड करके सुन लेना मैंने क्या बोला। अब मैंने कहा देखो 8255 का पेमेंट किया, कितने की लाइबिलिटी के सामने दस हजार, तो कितने का फायदा हुआ, डिस्काउंट हुआ 1745। स्टोरी क्लियर है गाइस, समझ में आ गया? इसको कॉपी मारो पहले। थर्टी नाइन्थ क्या कहता है मैं, received a cheque from A Raja rupees three three five zero, allowed him discount of rupees one fifty, allowed him discount of rupees one fifty. अब ध्यान से देखना मैं क्या कहता हूँ। मैं कहता हूँ कि ए राजा करके लेट्स से हमारा कस्टमर होगा क्योंकि वो हमें चेक दे रहा है, तो ए राजा ने हमें चेक दिया 3550 का। ध्यान से सुनना, ए राजा ने मेरे प्यारे बच्चों हमें चेक दिया कितने का, 3550 का। अब मैं ये कहता हूं कि हमें, हमने उसको डेढ़ सौ रुपये का डिस्काउंट दिया, तो मैं ये कहूँगा ये डिस्काउंट रिसीव्ड नहीं है, डिस्काउंट अलाउड है। ध्यान से सुनते जाना, सुनते जाना।
मैंने कहा इसका मतलब हम ए राजा में पैसा मांगते कितना थे, मैंने कहा अमाउंट ड्यू कितना था बेटा जो ए राजा से था, तो मैंने कहा अमाउंट ड्यू था हमारा 3700। मतलब हमें जो ए राजा को पैसा देना था, मतलब ए राजा को जो हमें पैसा देना था वो था कितना, 3700। हमने उसमें से 150 डिस्काउंट दिया, इसलिए उसने हमें कितना पे किया, 350, 3550। तो मैंने कहा ये हो गया रिसीव्ड, ये हो गया, ये हो गया हमारा एक्सपेंस, और मैंने कहा ये हो गया टोटल। ये टोटल हमारा क्या है, ड्यू है। फटाफट इसको देखो एक बार। तो गाइस देखा, गाइस दिमाग में सेट हो गया मैंने क्या बोला। अब मैंने कहा इसका एंट्री मारने के लिए, अब हमें इसका एंट्री मारने के लिए लॉजिक लगाना पड़ेगा। क्या कहता है इसका एंट्री? यार एक बात बताओ, सबसे पहले हमें पैसा मिला कि हमें पैसा दिया? बट ऑब्वियस है हमें पैसा मिला, ए राजा से पैसा आया ना, चेक आया ना हमारे पास। अब देखो इसमें कई बच्चों को एक एडिशनल कंफ्यूजन भी आता है। सर यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि cheque received from A Raja. यहाँ पे ऐसा बिल्कुल भी नहीं गिवन है कि चेक डिपॉजिट हो गया। तो आप क्या करोगे, चेक रिसीव्ड और डिपॉजिट मानोगे या cheque received but not deposited मानोगे? मैंने कहा in the absence of information, in the absence of information आप हमेशा यही मानते हो कि चेक रिसीव्ड हुआ एंड डिपॉजिट हो गया। आ रहा समझ में? तो इसलिए मैं बैंक का बैलेंस बढ़ाऊंगा। तो मैंने कहा ये चेक जो मुझे मिला ये मैं बैंक में जमा कराऊंगा, my bank balance will increase. Guys why bank is debited, ये इफेक्ट आपके दिमाग में सेट हो गया। बैंक आपका asset है, बैंक में जब आप ये चेक जमा कराओगे आपका बैंक का बैलेंस बढ़ेगा और बैंक एक asset है इसलिए डेबिट हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो दूसरा मेरे पास ध्यान से सुनना, ए राजा को मैंने पहले माल बेचा होगा तभी मैं उसमें पैसे मांगता हूँ। आ रहा सुनने? अब मैंने कहा मैंने जब उधार में माल बेचा था तो एंट्री क्या हमारी होगी, A Raja to sales, A Raja को डेबिट किया था अपना asset बनाते हुए। अब जैसे ही ए राजा मुझे पेमेंट कर रहा है, क्या बोला मैंने, जैसे ही ए राजा मुझे पेमेंट कर रहा है मेरा वो asset तो कम हो रहा है। तो मैंने कहा कैन आई से दैट यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए राजा, और ए राजा नाम से वो जो asset है पूरा 3700 से खत्म हो जाएगा। आ रहा समझ? सर उसने दिया तो 3550, आप 3550 से asset खत्म करो ना। यार मुझे एक बात बताओ, क्या ये भविष्य में हमें पैसा देगा? एक रुपया भी नहीं। तो जो थर्टी थर्टी सेवन हंड्रेड है वो पूरा ही asset जीरो हो जाएगा। तो अब मैंने 3700 का asset गया और मेरे पास पैसा आया सिर्फ 3550, तो मुझे 150 रुपये का नुकसान हुआ। उस 150 रुपये का नुकसान के नाम क्या है बेटा, डिस्काउंट अलाउड। क्या है बेटा नाम?
डिस्काउंट अलाउड। क्या नाम है बेटा? डिस्काउंट अलाउड। तो मैंने कहा यहाँ पे हमने लिखा, ठीक है, तो यहाँ पे नरेशन लिख देंगे being amount received and discount allowed to A Raja, ठीक है। अब आप देखो इसको कॉपी मारो, फिर अपन।